हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 5 दिसंबर और 6 दिसंबर से Uttar Pradesh current affair के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 में किसे इलाहाबाद विश्वविद्यालय का नया नियमित कुलपति नियुक्त किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है रुचि जोशी, बी है संगीता श्रीवास्तव, सी है अनीता सिंह और डी है साक्षी तोमर। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Sangeeta Srivastava. तो अभी हाल ही में संगीता श्रीवास्तव को इलाहाबाद विश्वविद्यालय का नया नियमित कुलपति नियुक्त किया गया है। अब चलिए देखते हैं इसके बारे में डिटेल में। केंद्रीय विश्वविद्यालय बनने के बाद प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव इलाहाबाद विश्वविद्यालय की चौथी स्थायी कुलपति हैं। वह इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति होंगी। उनका कार्यकाल पाँच साल तक रहेगा। यहाँ पर देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय है उसकी पहली महिला कुलपति कौन है? तो संगीता श्रीवास्तव, प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति होंगी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय को 2005 में केंद्रीय दर्जा मिला था। केंद्रीय विश्वविद्यालय बनने के बाद कुलपति के पद पर प्रोफेसर राजेंद्र हर्षे, प्रोफेसर ए के सिंह एवं प्रोफेसर रतन लाल हांगलू नियुक्त हो चुके हैं। पूर्व में नियुक्त तीनों कुलपति दूसरे विश्वविद्यालय एवं संस्थानों से रहे हैं, जबकि प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव इलाहाबाद विश्वविद्यालय से कुलपति बनने वाली पहली प्रोफेसर हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पूर्व में 2005 के बाद इलाहाबाद विश्वविद्यालय में जितने भी स्थायी कुलपति रहे हैं वो दूसरे विश्वविद्यालय एवं संस्थानों से रहे हैं, जबकि जो प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव हैं वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय से कुलपति बनने वाली पहली प्रोफेसर हैं। अगला पॉइंट है प्रोफेसर, अब देखिए संगीता श्रीवास्तव के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव ने इलाहाबाद विश्वविद्यालय में उन्नीस सौ नवासी में लेक्चरर के पद पर गृह विज्ञान विभाग में ज्वाइन किया था। उस वक्त गृह विज्ञान विभाग बायोकेमिस्ट्री विभाग का एक हिस्सा था। उनके प्रयास से 2002 में गृह विज्ञान विभाग को नया भवन मिल गया। प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव तब से गृह विज्ञान की विभागाध्यक्ष थीं। उन्होंने इंटर की पढ़ाई प्रयागराज के सेंट मरीन कॉन्वेंट से की। इसके बाद एग्रीकल्चरल इंस्टीट्यूट नैनी नैनी से बीएससी और जबलपुर विश्वविद्यालय से एमएससी की पढ़ाई की। इलाहाबाद विश्वविद्यालय से प्रोफेसर पीसी गुप्ता के निर्देशन में पीएचडी किया। तो जो प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव हैं, उन्होंने इंटर तक की पढ़ाई प्रयागराज के सेंट मरीन कॉन्वेंट से की और इसके बाद एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट नैनी से बीएससी और जबलपुर से विश्वविद्यालय से इन्होंने एमएससी की पढ़ाई की और पीएचडी जो है वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय से प्रोफेसर पीसी गुप्ता के निर्देशन में किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हैं संगीता श्रीवास्तव, जिन्हें हाल ही में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थायी कुलपति नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला 100 ऑक्टेन पेट्रोल भारत की किस कंपनी ने लॉन्च किया? ऑप्शन नंबर ए है एस्सार ऑयल लिमिटेड, बी है भारत पेट्रोलियम, सी है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन और डी है रिलायंस पेट्रोलियम लिमिटेड। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Indian Oil Corporation. तो अभी हाल ही में भारत की इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने पहला 100 ऑक्टेन पेट्रोल लॉन्च किया है। अब चलिए देखते हैं इसके बारे में। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने देश का पहला 100 ऑक्टेन पेट्रोल पेश किया। इससे भारत भी उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया जहां बाजार में इस तरह का उच्च गुणवत्ता वाला ईंधन उपलब्ध है। एक्सपी 100 प्रीमियम पेट्रोल शुरुआत में 10 शहरों दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, आगरा, जयपुर, चंडीगढ़, लुधियाना, मुंबई, पुणे और अहमदाबाद में आईओसी के चुनिंदा बिक्री केंद्रों पर उपलब्ध होगा। यह ईंधन Uttar Pradesh में आईओसी की मथुरा रिफाइनरी में तैयार किया जाता है और इसकी चुनिंदा पेट्रोल पंपों पर आपूर्ति की जाती है। दुनिया भर में 100 ऑक्टेन पेट्रोल का लग्जरी वाहनों के लिए उत्कृष्ट बाजार है। यह केवल छह देशों अमेरिका, जर्मनी, यूनान, इंडोनेशिया, मलेशिया और इजरायल में उपलब्ध है और अब भारत देश में भी 100 ऑक्टेन पेट्रोल उपलब्ध हो गया है। सरकार ने ईंधन को ऑक्टेन संख्या से वर्गीकृत करने का फैसला किया है। देखिए ये ऑक्टेन होता क्या है कि 100 ऑक्टेन हुआ तो इसका मतलब क्या है। तो देखिए सरकार ने ईंधन को ऑक्टेन संख्या से वर्गीकृत करने का फैसला किया। इससे हर प्रकार के ईंधन को एक निश्चित ऑक्टेन संख्या दी जाती है, जिसके आधार पर इस बात को तय किया जाता है कि ये ईंधन आपके वाहन के इंजन और पर्यावरण दोनों के लिए कितना बेहतर है, यानी कि ये कितना कम से कम प्रदूषण फैला सकता है। आमतौर पर ऑक्टेन रेटिंग का एक मानक उपाय है जो मोटर ईंधन की दक्षता और प्रदर्शन दोनों को ही परिभाषित करता है। तो देखिए ये जो ऑक्टेन है ये एक मानक रेटिंग संख्या है जिसके आधार पर ये तय किया जाता है कि ये जो पेट्रोल है वो कितना उच्च गुणवत्ता का है।
और 100 ऑक्टेन पेट्रोल होने का मतलब ये है कि ये चुनिंदा देशों में शामिल हो गया है जहाँ पर 100 ऑक्टेन पेट्रोल पेश है। ठीक है, तो ये 100 ऑक्टेन जो है वो कितने देशों में, अब तक केवल छः देशों में 100 ऑक्टेन पेट्रोल उपलब्ध था और अब हमारे भारत देश में भी 100 ऑक्टेन पेट्रोल उपलब्ध हो गया है। और इस पेट्रोल को कहाँ पर बनाया जाएगा, तो Uttar Pradesh की आईओसी की जो रिफाइनरी है वो मथुरा रिफाइनरी में इसे तैयार किया जाता है। ठीक है, और जो 100 ऑक्टेन पेट्रोल है शुरुआत में वो भारत के 10 बड़े शहरों में इसे उपलब्ध कराया जाएगा। कौन-कौन से शहर हैं, यहाँ पर आपने देखा ये दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, आगरा, जयपुर, चंडीगढ़, लुधियाना, मुंबई, पुणे और अहमदाबाद। और ये जो 100 ऑक्टेन पेट्रोल होता है वो महँगी कारों या बाइकों के लिए उपलब्ध किया जाएगा, उन्हीं में इस पेट्रोल को यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नेफेड के हनी एफपीओ कार्यक्रम को लॉन्च किया? ऑप्शन नंबर ए है नरेंद्र सिंह तोमर, बी है योगी आदित्यनाथ, सी है नरेंद्र मोदी और डी है राजनाथ सिंह। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Narendra Singh Tomar. तो अभी हाल ही में नरेंद्र सिंह तोमर ने नेफेड के हनी एफपीओ कार्यक्रम को लॉन्च किया है। अब ये होता क्या है, चलिए इसके बारे में देखते हैं। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने शहद उत्पादन के लिए पाँच राज्यों में honey farmer producer organisation FPO programme का उद्घाटन किया। हनी एफपीओ कार्यक्रम का उद्देश्य मधुमक्खी पालन उद्योग को मुद्दों का समाधान करना है और देश में शहद उत्पादन को बढ़ावा देना है। इससे किसान की आय बढ़ाने के लक्ष्य को प्राप्त करने में भी मदद मिलेगी। तो ये जो हनी एफपीओ है प्रोग्राम, उसका उद्देश्य ये है कि मधुमक्खी पालन के उद्योग जो हैं उनके मुद्दे जो हैं उनको समाधान मिले, समाधान करना है उसका, और देश में शहद उत्पादन को बढ़ावा देना है। और इससे क्या होगा, किसान की आय भी बढ़ेगी और जो शहद उत्पादन है उसका भी जो है विस्तार होगा। अगला पॉइंट देखिए, इन पाँच एफपीओ को national agricultural cooperative marketing federation of India limited NAFED द्वारा स्थापित किया जाएगा। पूर्वी, इनकी देखिए स्थापना कहाँ पर की जाएगी, इनकी स्थापना की जाएगी कहाँ कहाँ पर की जाएगी, तो पूर्वी चंपारण बिहार में, मुरैना में, मध्य प्रदेश के मुरैना में इसकी स्थापना की जाएगी, राजस्थान के भरतपुर में इसकी स्थापना की जाएगी और Uttar Pradesh के मथुरा में इसकी स्थापना की जाएगी और पश्चिम बंगाल के सुंदरबन में इसकी स्थापना की जाएगी। तो कुल मिलाकर के भारत के पाँच राज्यों में एफपीओ प्रोग्राम की जो है स्थापना की जाएगी। मध्य प्रदेश के मुरैना में एफपीओ पाँच ब्लॉकों, लगभग अड़सठ गांवों को कवर करेगा और अन्य चार एफपीओ संबंधित राज्यों में लगभग 340 गांवों को कवर करेंगे। अब देखिए इससे लाभ क्या होगा। इन पाँच एफपीओ से 4000 से 5000 मधुमक्खी पालकों और शहद संग्राहकों को अधिक लाभ होगा। नेफेड शहद की ब्रांडिंग और सामूहिक विपणन में उनका समर्थन करेगा और उन्हें विदेशी बाजारों का पता लगाने में भी मदद करेगा। तो ये जो एफपीओ है, इसका उद्देश्य क्या है कि जो मधुमक्खी पालन होता है उसके उद्योग संबंधी मुद्दे जो हैं उनका समाधान करना और देश में शहद उत्पादन को बढ़ावा देना। इससे किसानों की आय बढ़ाने के लक्ष्य को भी प्राप्त किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने लखनऊ में मेरा कोविड केंद्र ऐप लॉन्च किया? ऑप्शन नंबर ए है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, बी है गृह मंत्री श्री अमित शाह, सी है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और डी है श्री दिनेश शर्मा। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। तो अभी हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में मेरा कोविड केंद्र ऐप लॉन्च किया है। अब ये है क्या, देखिए इसके बारे में। Uttar Pradesh में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए योगी सरकार लगातार प्रभावी कदम उठा रही है। मेरा कोविड केंद्र ऐप योगी सरकार ने अभी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लॉन्च किया है। अब ये है क्या? मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वर्चुअल तरीके से मेरा कोविड केंद्र ऐप को लॉन्च किया है। इस ऐप के जरिए लोग घर के नज़दीक कोविड सेंटर्स के बारे में जानकारी लेकर जांच करा सकता है। इस मौके पर सीएम ने कहा कि ये ऐप लोगों को उनके स्थान के पाँच किलोमीटर के भीतर उपलब्ध सार्वजनिक और निजी कोविड परीक्षण प्रयोगशाला तक पहुंचाने में मदद करेगा। अगला क्वेश्चन है, तो दोस्तों ये थे Uttar Pradesh current affair के पाँच December और छः December से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अब देखते हैं पिछले वीडियो का क्वेश्चन जो कि हमने आपसे पूछा था। तो ये क्वेश्चन था, नवंबर 2020 में राज्य के राज्यपाल की मंजूरी के बाद गैरकानूनी रूप से धर्मांतरण पर किस राज्य ने अध्यादेश लागू कर दिया है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था option number A, Uttar Pradesh. तो कई स्टूडेंट्स ने इसके करेक्ट आंसर दिए और मैं फिर कहता हूँ कि आपसे जो भी क्वेश्चन पूछा जाए उसका जवाब आप ज़रूर दिया करो, क्योंकि जब भी आप किसी भी क्वेश्चन का जवाब देंगे तो आपको वो क्वेश्चन हमेशा के लिए याद हो जाता है। चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन।
तो ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में किसे Uttar Pradesh का सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग खिलाड़ी घोषित किया गया है? इसका ऑप्शन नंबर ए है प्रिया कुशवाहा, बी है कमल सोनी, सी है गुरुदेव और डी है राजा बाबू। तो इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है और आप जवाब ज़रूर दिया करो। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.